भाईयो जो हमारी आज की वीडियो है भाईयो आज की वीडियो है नियो होलन चती सो डैश टू सुपर तो भाईयो यह बिल्कूल ही नया मॉडल आया है यह दिसंबर में ही जो मैनुफेक्ट्रेस ट्रेक्टर की दूसे में चेंज क्या किया है जो मोटा मोटा चेंज किया है मै यहां पर लिखा हुआ आता था वह company ने यहां पर कर दिया बाइव इस पर यहां पर लिखा हुआ आएगा और बाइव इस ट्रेक्टर की पूरी स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करेंगे बहुत यह अच्छा ट्रैक्टर है और यह ट्रैक्टर का मैं आपको एक चीज मता द उनत्तिस सो कतिसी वाला इसमें इंजन है जो की च्छतिस सो तीस च्छतिस तीस का इंजन है तो भाई यह कुल्मिला के बात ही है कि companies को 50 HP कहके देती है इस पर लिखा भी हुआ है 50 HP केटेगरी मैं आपको दिखा दूं यह वाला लेकिन जो इसकी एक्चुल में जो इसकी पा है कि इसके लिए चलाने के लिए कम सकम दूसरी company का आपको 55 HP चाहिए जब जाके यह ट्रैक्टर कोई और ट्रैक्टिस का मुकाबला कर पाएगा तो भाई उसकी एक और बाद जो मोटी मोटी सी सी सीचेस में company चेंज किया है जो आलाउंडर और सूपर में जो फरक आया है आ नहीं पहुछनेगा नहीं भाई उसके बाद जोसका में चीज है एक चीज बाप बता दूंब जो सबसे में चीज मे इसके जो एकसल महां है पहले चार तरीके अंट षू weaker single का आता है double reduction आता है और है और हर mistिर संब बोल देते हैं पर तो शोटे ट्रेक्टर में आता है EPI वह वाले तो भाई इसमें पैलेंटी ड्राइव वाला रिडक्षान सिस्टम दे दिया गया है जो की ट्रेक्टर इंड़स्त्री में सबसे अच्छा का पुरा कपूरा जिसे बोलते के एक PTO power है मलगी जिसकी PTO में option है वह साथ तरीके के हैं वह आपको बता दूँ एकस्ट समय economy PTO आएगी जो कि 1600 पे 504 निकाल एगा एक इसमें power PTO आएगी जो की बाइस सो पर पांसो चलेगा और एक जी एस पीटी ओ आएगी जो अपनी ग्राउंड पीटी जो से बोल देते हैं और भाईयो इसमें फिर मल्टी स्पीड पीटी आजाती जो कि इसके गेरों के हिसाब सी पीटी चलेगी तो कुल मिला के साथ तरीके से इसकी पीटी ओ कर आप इसमें थोड़ी से और एडवांस कर दी गई है तो भाई उसमें तीन सेंसिंग हॉल जो से पॉइंट बोल देते हैं वो लगे हुए हैं अगर आपको ज्यादा सेंसिंग की जुरुत है तो आप नीचे वाल में डालोगे अगर उससे कम की जुरुत है तो बीच वाल में और आपको जैसे रूटा वाइटर बगारा हो गया जैसे इंप्लीमेंट होगे जिसे पिल्कुल भी सेंसिंग की जुरुत नहीं है तो इससे आप अपर हॉल में डालोगे भाईयो तो भाई उसके डिस्ट्रीवूटर बगारा रिमोट वाल बगारा सारी इसमें इन्विल्ट है अपना जिसे कहते हैं कि आलू की बोई कर रहे हो जा अपना गेहों बोने की मशीन चला रहे हो तो भाईयो आपको एक बार सैट करनी पड़ेगी उसके बाद में पूरे का पूरा जो खेत है वह एक गहराई से ही मशीन बोदेगी इतनी अच्छी लिफ्ट सेंसिंग इस्ट् पचास वोला के हैं आप साथ-पचास-वोला के भी ले सकते हो अपना उप्शन है और इसमें सिंगल एक्टिव रोड वाला भाईयो पावस्टेरिंग इसका एक वज़ा क्या होती है इसकी वज़ा यह होती है सिंगल रोड वाली की कि अगर आपका ट्र त्र पर याप पूर इसमें बताई दिया गया है एक दो चीज़े जो बतानी थी मुझे यह बतानी थी कि इसका जो कलच है ना भाईयो वाके में आप चला के देखोगे तो बड़ा ही स्मूथ कलच है जो की 50 HP कैटेगरी पे कंपनी क्लेम करते हैं कि किसी और ट्रेक्टर का इतना स्मूथ कलच न आते हैं कि और स्कॉंस्टेंट मैश गेर बॉक्स आता है भाईयो इसमें जो की लॉंग लाइफ लॉंग डूरेबिलिटी वाला गेर बॉक्स है तो बजो एक चीज आपको इसमें रह गी है मैं आपको उतादू यहां से भी यहां से भी आपको इसकी सेंसिंग वगरा एडजस्ट कर सकते हैं और साइट सिफ्टिंग के साथ यह गेर आते इसमें और यह इसका रिमोट वाल का जो मालोगी को डंफर गहरा प्लाव वगरा आप चलाओगे तो यह उसका गेर है तो भाई उसका पूरा और इसमें भाई कंपनी फिटेड़ी बंफर आएगा पिचासी गिलोगा इसका बंफर है ठीक है और यह मारका मैंने आपको बताई गया था सूपर का जो बोनिट पर लिखा हुआ था यहां पर वह कंपनी नहीं यहां पर कर दे जो कि दिसंबर के लास्ट में बीस दिसंबर के बाद जो ट्रेक्टर आए हैं वह इस मोटल में और इसमें पीटियों का इंडिपेंडेंडेंट क्लॉच दे रखा है यह होलेंड की लगभग सभी ड्रक्टरों में आता है आपको एक बाद स्टार्ट करके दिखाबते हैं इसका इंस्ट्रूमेंट क्लॉच्टर में देख लीजिए आप यह थोड़ा सा इसका डिजाइन भी चेंज कर दिया गया है यह इसकी एंडिकेटर की सुच है अगर इधर से करोगी यह बला जल है इधर से करेंगे तो भाई स्टार्ट होगा जो कि सेफ्टी स्विच्च जो कि बुद्नी की डिमांड पर किया गया है तो भाई उसके जो रेटीड रपीम है वह 2400 है तो टैक्टर में ना मात्र में धुवानी है कोई धुवानी टैक्टर में तो भाई जो पीटियो का मैं आपको बताया थे तो 1600 पर 540 निगा लेगा और 12,000 पर निगा लेगा तो भाई वीडियो कैसी लगी पमेंट करकर दूर बताँना एंपनों पर दो कर you